अगर एक विश्वासी किसी को माफ ना करे तो उसका कितना बड़ा नुक्सान उठा सकता है देखो जो सच है वो मैं आपको बताना चाहता हूं प्रभू का आत्मा पोशिक लाएगा अगर एक विश्वासी का कोई विरोधी है सबसे पहली बात प्रभू के वचल में लिखा है यदि हम प्रभू पर विश्वास करते हैं तो उसकी आग्याओ को मानेंगे अगर उसे प्रेम करते हैं तो उसकी आग्याओ को मानेंगे उसकी आग्यां ये हैं कि शत्रू से प्रेम करो, ताने वालों के लिए प्रात्ना करो, जो तुमें श्राब देते हैं, उनको तुमाशी तो अगर कोई तुमारे एक गाल पर थपड़ मारी तुम दूसरा गाला आगे कर दो, मतलब अगर कोई हमें सही होने के बाद भी सताता है हमें दुक देता है, हम पर दोस लगाता है, हमारी बुराई करता है, कमिया निकालता है, डिटाई करता है, हमारे प्रती कड़वाट रखता है, हम सही है, फिर भी हमारे से गलत दुर वेवार कर रहा है, ऐसे वेवार कर रहा है, जैसे हम उसके शत्रू है, उसके दुश्मन ह या हमने उसका कुछ बिगाड़ा है हमने भले ही ऐसा कुछ किया भी नहीं है लेकिन फिर भी हमें सब कुछ एना बढ़ रहा है तो उस परिसिती में अगर हम किसी विश्वासी को माफ नहीं करते तो यह बहुत बड़ी गलती है बहुत बड़ी गलती को या किसी ऐसे व्यक्ति को जिसके प्रति उसके मन में कड़वाहट है जिसकी के प्रति जिसकी व्यक्ति से घर में परिवार में अड़ोसी परोसी में घर में कली सिया में जहां कहीं भी अगर कोई विरोधी बैटा है अगर उसके साथ उसका मेरमलाप नहीं है अगर उसको उस विश्वासी ने उस थर्ड पर्चन को माफ नहीं किया है तो उसकी प्रार्तनाई भी ग्रनित है प्रार्तनाई भी नहीं सुनी जा सकती है वचन में लिखा है यदि तेरे मन में तेरे किसी प्रती किसी व्यक्ति के प्रती या किसी के मन में तेरे प्रती कोई विरोध है कुछ विरोद है बहुत सा रहनी सिर्फ थोड़ा सा विरोद भी है ना तो पहले जा जटपट अपने भाई के साथ उस व्यक्ति के साथ चाहिए वो छोटा चाहिए बढ़ा है मेल मलाब कर ले माफी मांग पश्रत आपकर अगर सामने वाला तुझे माफ नहीं कर तो कोई बात नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन तू अपने हिस्से का काम तो कर तू माफ कर तू अपने हिस्से का काम करेगा तो तेरी हिस्से की आशिस तुझे मिल जाएगी तेरे दास्ते कुल जाएगे तेरी भेट को तेरी प्रात्ना को तेरे दांदस्वे हिस्से को परमेश्वर सुई प्रभू को जानता है अगर रेक विश्वासि प्रभू को जानने के बाद अगर किसी भी व्यक्ती को जिसे वो देखता है अगर उससे प्रेम नहीं करना है अगर उसको माफ नहीं कर रहा है तो परमेशर की और से उसको माफी नहीं मिल सकती माफी मतलब शमा और लिखा जब तक तुमारे पाप शमा नहीं होगे जब तक तुम स्वर्ग नहीं जा सकते सोचो, परमेशर नहीं जड़ पकड़ रखी हैं आपर यही बास सिगला रखे लिखा है तब तक पाप शमाने होंगे ना तो याशित आ सकती है ना चंगा आ सकती है ना बर्कत आ सकती है, काम हों है, फेलियर को देखता है, इंसान, काम हों है, तकलीफों को देखता है, रुकावर्टों को देखता है, घटी को देखता है, विरोध को देखता है, तकलीफों को देखता है, बिमारीयों को देखता है, लड़ाई दंगे को देखता है, मौत और वो शैतान की सारे कामों से वो घिर जाता है एक विश्वासी जब वो किसी को माफ नहीं करता है तब लेकिन जैसा ही वो माफ करता है लिखा जिस समय तुने मुझे पुकारा उसी समय मैंने तेरी सुन ली मेरे भाई और भेनो बस ये भी और इससे भी बहुत बड़े-बड़े कारान है अब सोच कर देखो लिखा है जिस नाप से तुम नाप अपोगी उसी नाप से तुमारे नाप आ जाएगा अगर किसी पे हम दया करते हैं अगर हम किसी को माफ कर रहे हैं तो दया न्याये के ओप पर जय पाती है जैवन दोती है आपका न्याय हो गाई नहीं आप तो डारेक्ली प्रभू के राज्य में प्रवेश्च कर जाओंगे अगर तुरंत आपके हर किसी को माफ करना सीख लोगे तो जाए किसी नहीं आपके साथ बुरा किया है चाहे भला किया हर बात में अपनी तर कर रहे वराना प्रेम प्रकट कर रहे आप उसको माफ कर रहे हो तो इसका मतलब आपने प्रभू के गुणों को प्रकट किया है और आपका रासा साफ हो गया है जैस सामने वाला पजिया है उसकी करनी वो जाने लेकिन आप तो पश्यताब करने के द्वारा आप तो खुद म पाफ करने के दुवारा आप तो प्रमेश्व की द्रिष्टी में भले बन गए यह बहुत भली बात है हमारे लिए हमारा रिस्ता प्रभू के साथ कैसा यह चीज़ हमें देखनी है कोई मनुष्य का रिस्ता मनुष्य में स्वर्ग नहीं लेकर जाया को कोई मनुष्य में आशिस नहीं करेंगा हमारी जुरूरत को पूरा नहीं करेंगा अगर वास करेंगा तो कल सुना देगा भले ही वो कुछ नहीं कर सकता है ना प्रदानों पर भरुस्ता रखना है ना हाकीम उपर क्योंकि वह मिट्टी से बने और मिट्टी में मिल नहींगे ल जिस समय उन लोगों ने जो परम Song Powder में घरत विश्वास चो कंद जो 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 माफ करने में simply का देसे जा परभो को पुकारतों लिखाया है मैं तुमारी सुण कर स्वर्ग को छुका कर उततर राया मैंत तुमारी सुन लिए सथ समय तुने पुकार करें मैं तेरी सुन ले तुझे मैंने पूरी ती सही निर्माई किया और यहाब बनाया और तेरी शब्द मेरे कानों में पहुचे मैंने तेरी गड़गड़ाने को सुनाया मैं तरी प्रात्ना को उत्तर दिया वरन मैं उत्तर आया हूँ मैं तुझे आशिष दोगा तेरा नाम बहान करऊं तुझे ब्लेस करऊंगा तुझे छुडाऊंगा तुझे बरकद दोगा तिरी रक्षा करऊंगा तिरी सुरक्षा करऊंगा यह कब करेगा परमेश्नधा करेगा तो जब करेगा ज़सरे को माफ करेंगी क्योंकि जब माफ गरnte enter हम प्रबोराभ कि द्रिष्टी में साफ हो जाते हैं लेकिन जब माफ ने करते हैं तो इसका मतलब एक विश्वासिी अपने लिए गलत भीज-बो coils देता है क्योंकि जो इंसान बोता है वही काड़ता है अगर आज मैं किसी को माफ नहीं कर रहा हूं तो परमेश्वर मुझे माफ नहीं करेगा अगर परमेश्वर मुझे माफ नहीं करेगा तो मैं स्वर्ग कैसे जाओंगा यह सोचने वाली बात है बहुत जादा इंपॉड़न बात है तो मुन नहीं बनाएंगे, हम कड़वाट नहीं रखेंगे, हम मुनला बंद नहीं करेंगे, अगर हमने माफ किया है ना, तो जो जलाएंगे नहीं, आखें नहीं चुलाएंगे, अगर हमने माफ किया है न तो णिटाई नहीं दिखाएंगे अगर हमने माफ किया है न फिर से प्रेम का, सिद्ध प्रेम का कटी मंद बाध कर ऐसा प्रकट करें कि हमारे बीच कुछ बाथ हुई Talk हमारे बीच कभी लडाई हुई नहीं ऐसे बातों को ऐसे विवारों को जब एक विश्वासी प्रकट करता है माफ करने के बाद तब पदा जलता कि सच में विश्वासी ने विश्वासी को या न्यजादि को साफ किसी भी को भी माफ कर दिया है दिल से पूबे मेरे भाई और मिनाच प्रभू इस बात के मैं सिक्षा देता है कि माफ ना करने के वज़े से एक विश्वासी अपना खुद का नुकसान करता है उसमें खुदा का कुछ नहीं जाता है नहीं सामने वाले का कुछ जाता चाहिए या नहीं जानता लेकिन जब एक विश्वासी प्रभू को जानने के बाद भी अगर वो सामने वाले को माफ करता है तो वो खुदा को अपने फेवर में लेकर आता है खुदा उसकी और से होकर लड़ता है फिर अगर एक विश्वासी सामने वाले व्यक्ति को जाएं वो सामने वाला घर का है बाहर का है कलीसिय का चर्च का है नहीं जाती है कोई भी बडोसी है अगर सामने वाले व्यक्ति को गर एक विश्वासी माफ नहीं कर रहा है तो खुदा भी उस विश्वासी की मदद नहीं कर सकत प्रहता है लिखाए तेरे धर्म की कामों की करण, तेरे ही पापों की करण मेने तुस्से अपना मुच्छी पा रुखा है, मैं तेरी प्रात्ना नहीं सुनता यदि तो अपने भाई से प्रेम ना रखे तो तू हत्यारा है और किसी हत्यारे में अनंत जीवन नहीं है और हत्यारा कौन है पापी है और तेरी पापों के कारण में तुसे अपना मूच ही पारका है मैं तेरी प्रात्ना नहीं सुनता सोचो अगर बचाने वाला यह अपना हाथ डालेगा तो बागी तो सब मारने के लिए है इसलिए ब्रभू कहा रहा है कि एक विश्वासी को प्रभू के प्रेम को प्रकट करने के दुवारा प्रभू पर विश्वास करने के दुवारा अपने हर एक शत्रू को अफ़ करना है एक विश्वासी के जिंतिगी में, शत्रू नाम का शव्रतो होना ही नहीं मैं छाहिए इस बात का में ध्यान रखना है विश्वासी है, तो मह time कोई शत्रू उना ही नहीं in क्योंकि लिए कि जाब बातें जादा होती है इसलिए माफ करो और आगे बढ़ो पश्रताब करो माफी माफ करो लेकिन आगे कुन बातों के ज्यान रखो आगे से वह गलतिया ना होने पाए हाललोया लेकिन नदो हम सभी को चाहता कि हम प्रबो के प्रेम को परकटक रेतां कि बरपुरी की आशील को हमारे जिवन नहीं को करने के वह से बहुत है गरना करने को कि हमरे जिनदिकी में पतकलीफ नहीं हमें जिन्दि की में सयतान को अवंजर ना बिल looks सितान हमें काट मार फाड़ ना खाए एक छोटी सी गलती के कारण हमें माफ करना जरूरी है अधि हम प्रेम करते हैं प्रभू से तो मनुष्य प्रमेशन ने कहा है कि तुम्हारा शरीर मेरे पवित्रात्म का मंदिर है तो सोचो जिस शरीर से हम नफरत कर रहे हैं जिस शरीर के हम प्रेम काँ प्रकट करेंगे अकेले घर में प्रेम प्रकट नहीं होता है जब दो लोग साथ में तक पता चलता है कि हमारा प्रेम कैसा है क्या हम एक दूसरी की सह सकते हैं माफ करने के लिए तैयार है शमा करने के लिए बुरी बातों को हमेशा के लिए ढापने के लिए बुरी बातों को, बीती हुई बातों को, गलत बातों को हमेशा के लिए दफनाने के लिए कि हम तयार है या नहीं, अगर तयार है तो उसे कहते हैं करम के दुआरा प्रेम को प्रकट करना, एक नई शुरुआत करना, अलेलुया, तो प्रभु चाहता है माफ कर और आगे यदि कलती अब तक हो भी गई, तो कोई बात नहीं, लेकर जो अपने अपराद एक दूसरे के सामने मान लेगा, तो उस पर दया की जाएगा और वो चंगा हो जाएगा, आमेन, प्रभु ये शुक्त के नाम से प्रभु आपको बहुत प्लेस करें, चाह मसें कि आप सभी को हुआ है